सूर्य हमारी सौर व्यवस्था की सबसे बड़ी शक्ति है धर्मो न्यूकलियर विस्वोटों की एक ऐसी विशाल भट्टी जिसमें हर पल उर्जा के भयानक विस्वोट होते हैं और भार में मांट एवरिष्ट के जितनी उर्जा हर सेकेंड सूर्य से निकल कर अंत्रिक्ष मे फैल जाती है ब्रमान में फले ही तारों की संख्या अर्बों में हो पर हमारी सौर व्यवस्था पर तो सूर्य ही राज करता है एक विशाल आकार का देहकता गोला जो हाइड्रोजन और हिलियम से बना है और जिसमें प्लाज्मा पधार्थ लाखों डिग्री के तापमान पर उबलता रहता है सूर्य की सतह पर हर समय भयानक विस्वोट होते रहते हैं जिन से निकलती गर्मी और रेडियेशन अंत्रिक्ष में लाखों मेल दूर तक फैल जाते हैं हमारा सूर्य अपनी सतह के पीले रंग और छोटी आकार की वज़े से पीले बोने तारी की शणी में पर सूर्य का छोटा आकार केवन ब्रह्मान के दूसरे तारों के मुगाबले ही छोटा है लेकिन हमारी सौर्य विवस्था में इस से उपर कोई नहीं है हमारे सौर्य मंडल का 99 प्रतिशत से ज़्यादा पधार्त केवल सूर्य में मौझूद है और बाकी बची एक प्रतिश सबसे बड़ा तारा है जो कई ग्रहों चंद्रमाओं छोटे बड़े पिंडो और उलकाओं से घरा है यह उश्मा और उर्जा दोनों का ही विशाल भंडार है जिसकी सतय का तापमान ही साड़े पांच हजार डिगरी सेलसेस है और जो 38,000 करोड अर्ब मेगावाट उर्जा पैदा करता है यह कितना जादा है इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि धरती का सबसे बड़ा पाउर स्टेशन केवल 22,500 मेगावाट उर्जा ही पैदा करता है सूरे केवल एक सकिंड मेही इतनी उर्जा जलाता है जितने समूचे मानब इतिहास में मिलकर आज तक नहीं हुई और इस तरह से सूरे को चलते हुए अरबों साल गुजर चुके हैं एक सदी पूर्व तक माना जाता था कि सूरे भी धरती पर जलने वाले किसी सामान से इंधन की धेर की तरहा जल रहा है जिसमें वग्यानिक हमेशा इस दोविता में रहते थे कि अगर सूर सामान इंधन की धेर की तरहा जल रहा है तो वह अब तक खत्म क्यों नहीं हुआ सूरे की द्रवमान को देखा जाए तो वह अब तक जल कर खत्म हो जाना चाहिए था लेकिन सूरे को इसी तरह से जलते हुए कई अरब साल बीच चुके हैं अगर हमें सूरे जितने बड़े सूरे को इतने समय तक जला कर रखना हो तो हमें कई सू खरब बीड़ों की लकडियों को प्रयोग मिलाना होगा तो हमारे सूरे के खत्मने होने वाले इंधन के पीछे आखिर क्या राज है सन 1920 में सूरे के इस रहस्य से भी परदा उठ गया व्यग्यानिकों ने पाया कि सूरे की इतनी कम रफ्तार से जलने के पीछे नाभी की ये सल्यन यानि निकलियर फ्यूजन प्रोसेस है जिसके आधार पर हाइड्रोजन बंप काम करता है सूरे के अंदर हाइड्रोजन के कड़ केंदर के बहुत जादा दवाव की वज़े से आपस में टकराकर हिलियम के नई कड़ों को जन्म देते हैं इस पूरी प्रक्रिया में बनने वाले नए हिलियम कड पुराने हाइड्रोजन के कड़ों से थोड़े से कम डेंस यानि हलके होते हैं और जो भार इन कड़ों ने खोया है वो उर्जा बनकर बाहर निकलता है इस तरह से हर सकेंड सोरे के अंदर 60 करूर मेट्रिक टन हाइड्रो जाती है जो कि एक अरब मेगाटन हाइड्रोजन बंक के बराबर है सूरे इतनी उर्जा के वल एक सेकिंड में जला देता है अब हम जानते हैं कि वास्तव में सूरे निकलियर फ्यूजन प्रॉसस पर आने वाले कई अर्बों सालों तक और जलता रहेगा निकलियर फ्यूज कि वाले उर्जा के भंडार बना सकती है पूरी दुनिया में निकलियर फ्यूजन प्रॉसस को नियंतरित रूप से संपन्न करने की दिशा में खोजे हो रही है जिसमें इंटरनाशनल थर्मो निकलियर एक्सपरिमेंट रियक्टर सबसे ज़दा प्रभावी है यूरोप ची से आती धूब भी हम मानवों के लिए उर्जा का एक कभी खत्मने होने वाला स्रोथ है धूब जिसके बिना धर्दी पर जीवन की करपना करना तक असंभव है जो कई करूर सालों से धर्दी को जीवन देती आई है ये हमारे लिए एकदम मुफत में उपलब उर्जा का सबस के पीछे एक बेहत दिल्चस्प कहानी चिपी है सूरह की कोरियानी केंदर में हो रहे निउकलर फ्यूजन में बन रही और्जा उश्मा और रोशनी के कड़ों के रूप में बाहर निकलती है जिने हम फोटोंस भी कहते हैं इन फोटोंस को धर्दी पर आने के लिए एक बेह तक आने में ही लाखों साल लग जाते हैं यानि जो धूप अभी हम ले रहे हैं उसके बनने की शुरुआत आज से एक लाख सतर हजार साल पहले हुई थी दोस्तो आज किस एपिसोड में बस इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आने वाले वीडियो आप लोग मिस ना करें मैं हूँ आपका दोस्त विशाल फिर से मिलेंगे एक नए एपिसोड में तब तक के लिए नमशकार